Hello friends, welcome to my channel Sahu Science Classes. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो क्लास टेंथ साइंस वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। जी हाँ, आज की वीडियो में हम niyantran evam samanvay science का आपका चैप्टर सिक्स जो है niyantran evam samanvay कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू लेके आए हैं, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उससे पहले हम जैव प्रक्रम के एमसीक्यूज डाल सके हैं, डाल चुके हैं और वो टॉप फिफ्टी हैं, ठीक है, तो उनको जरूर देख लीजिएगा। और आज की वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए हुए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है, ठीक है, <clears throat> ये है मस्तिष्क उत्तरदायी है। तो मस्तिष्क किस चीज़ के, मस्तिष्क हमारा माइंड है, माइंड किस चीज़ के लिए उत्तरदायी होता है? सोचने के लिए, हाँ, हृदय स्पंदन के लिए भी होता है, शरीर का संतुलन बनाने के लिए होता है, तो ये सभी, तो आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी हो जाएगा, ठीक है। दो तंत्रिका कोशिकाओं के मध्य खाली स्थान को कहते हैं, क्या कहते हैं? सिनेप्स कहते हैं। क्या कहते हैं? सिनेप्स कहते हैं। फिर है निसल्स कण पाए जाते हैं, तो निसल्स कण किसमें पाए जाते हैं? तंत्रिका कोशिका में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, उच्च कशेरुकियों में तापग्राही स्थित होते हैं, किसमें? त्वचा में, ठीक है, किसमें त्वचा, किसमें उपस्थित होते हैं? त्वचा में उपस्थित होते हैं। मस्तिष्क को घेरने वाली तीन झिल्लियां कहलाती हैं, तो क्या बोलते हैं उनको? मस्तिष्क, मस्तिष्कावरण। क्या लिखते हैं? मस्तिष्क, मस्तिष्क कावरण, ठीक है। उसके बाद है मस्तिष्क का कौन सा भाग बुद्धि तथा स्मृति का केंद्र है, तो ये बहुत याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, प्रमस्तिष्क, ठीक है। उसके बाद है अग्र मस्तिष्क के दो प्रमस्तिष्क गोलार्ध किसके द्वारा पृथक रहते हैं, तो इसका है प्रमस्तिष्क खांच के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट है मानव मस्तिष्क से कितनी कपाल तंत्रिकाएं निकलती हैं, तो बारह जोड़ी निकलती हैं। कितनी निकलती हैं? बारह जोड़ी। नेक्स्ट है अनुमस्तिष्क किसका भाग होता है, तो अनुमस्तिष्क जो होता है वो पश्च मस्तिष्क का भाग होता है। नेक्स्ट है निगलना, खांसना, छींकना नियंत्रित होता है, तो ये किसके द्वारा होता है? मेडुला ऑब्लांगेटा द्वारा। किसके द्वारा? मेडुला एबला ऑब्लांगेटा द्वारा। नेक्स्ट है मस्तिष्क केंद्र जो शरीर का ताप नियंत्रित करता है स्थित होता है हाइपोथैलेमस में। किसमें होता है? हाइपोथैलेमस में। फिर है मस्तिष्क का कौन सा, कौन सा भाग सबसे बड़ा होता है, तो प्रमस्तिष्क जो होता है सबसे बड़ा होता है। उसके बाद है पोन्स प्रमस्तिष्क तथा मेडुला परस्पर मिलकर बनाते हैं, क्या बनाते हैं? पश्च मस्तिष्क बनाते हैं। क्या बनाते हैं? पश्च मस्तिष्क बनाते हैं। नेक्स्ट है रीढ़ रज्जु में से उपस्थित संकीर्ण तरल भरित गुहा कहलाती है, क्या कहलाती है? केंद्रीय नाल। क्या कहलाती है? केंद्रीय नाल कहलाती है। ओके, नेक्स्ट है एसिटल कोलिनेस्टेरेज किसके तोड़ने में सहायक होता है, तो ये एसिटिल कोलिन है ना, इसके ऐसा नाम ही है देखो, है ना, इसी को तोड़ने में सहायक होता है। नेक्स्ट है श्वान कोशिकाएं किससे संबंधित होती हैं, तो श्वान कोशिकाएं तंत्रिका ऊतक से संबंधित होती हैं। किससे? तंत्रिका ऊतक से। नेक्स्ट है एक तंत्रिका कोशिका से दूसरी तंत्रिका कोशिका में तंत्रिका आवेग रासायनिक रूप से किसके द्वारा संचरित होता है, तो ये एसिटिलीन कोलिन द्वारा संचरित होता है। किसके द्वारा? एसिटिलीन कोलिन द्वारा संचरित होता है। नेक्स्ट है तंत्रिका तंतु का क्षेत्र जहां मेडुलरी आवरण अनुपस्थित होता है क्या कहलाता है, तो ये कहलाता है रैनवियर की नोड। क्या कहलाता है? रैनवियर की नोड कहलाता है।
फिर है तंत्रिकाक्ष की कोशिका कला कहलाती है, क्या कहलाती है? एक्सोलेमा, ठीक है, एक्सोलेमा कहलाती है। नेक्स्ट है प्रतिवर्ती क्रिया है, तो प्रतिवर्ती क्रिया क्या होती है? जन्मजात होती है, यह परिवर्तित नहीं हो सकती, यह स्वचालित है तथा मनुष्य की इच्छा पर निर्भर नहीं करती, तो उपयुक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। फिर है रीढ़ रज्जु उत्पन्न होता है, किसमें? मेडुला से उत्पन्न होता है, किससे? मेडुला से। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन फलों का पकना प्रेरित करता है? तो एथिलीन जो होता है वो फलों का पकना प्रेरित करता है। ऑक्सीन का संश्लेषण पादप के किस भाग में होता है? तो ये शीर्ष भाग में होता है, किसमें? शीर्ष भाग में होता है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन नहीं है? तो देखो ऑक्सीन होता है, साइटोकाइनिन होता है और एब्सिसिक अम्ल होता है। एस्कॉर्बिक अम्ल जो है वो पादप हार्मोन नहीं होता है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन पौधों में प्रकाशानुवर्तन की परिघटना के लिए उत्तरदायी है? तो ऑक्सीन जो होता है वो इसके लिए उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट है एब्सिसिक हार्मोन का मुख्य कार्य है, तो एब्सिसिक हार्मोन का मुख्य कार्य क्या है? कोशिकाओं की लंबाई बढ़ाता है, कोशिकाओं का विभाजन प्रेरित करता है या वृद्धि रोकता है? तो देखो इसका आंसर हो जाएगा वृद्धि रोकता है, वो वृद्धि रोक देता है बिल्कुल। फिर है पादप हार्मोन जो पादप शरीर में वयस्क पत्तियों तथा फलों के गिरने को प्रेरित करता है, क्या कहलाता है? ये कहलाता है एब्सिसिक अम्ल। क्या बोलते हैं? एब्सिसिक अम्ल। सूर्य के मार्ग के अनुसार सूरजमुखी के पुष्प की गति किसके कारण होती है? तो ये प्रकाशानु परि प्रकाशानुवर्तन के कारण होती है, ठीक है। नेक्स्ट है पादप भाग जिसमें ऋणात्मक गुरु गुरुत्वानुवर्तन पाया जाता है, तो वो होता है तना, जिसमें अंदर बिल्कुल नहीं होता गुरुत्वानुवर्तन, है ना। नेक्स्ट है परागनली की अंडप की ओर वृद्धि किसका एक उदाहरण है? तो ये है रसायनानुवर्तन का, ठीक है, किसका है? रसायनानुवर्तन का। फिर है प्ररोह की प्रकाश की ओर गति है, तो ये प्रकाशानुवर्तन है। उसके बाद है नेक्स्ट धनात्मक गुरुत्वानुवर्तन प्रदर्शित करता है, तो ये जड़ को प्रदर्शित करता है, किसको? जड़ को। उसके बाद नेक्स्ट स्पर्शानुकुंचन गति प्रदर्शित करता है, किसकी? छुई मुई के पौधे की, किसकी? छुई मुई के पौधे की। निम्न में से किस हार्मोन के संश्लेषण के लिए आयोडीन आवश्यक है? तो थायरॉक्सिन के लिए आयोडीन जो है वो आवश्यक होता है, ठीक है। इन सबको आपको याद करना है अच्छे से। फिर है निम्न में से कौन असुमिलित युग्म है? तो देखो जो एस्ट्रोजन होता है वो अंडाशय में होता है, अग्नाशय इंसुलिन, प्रोस्टेजोन अंडाशय, लेकिन एड्रेनिन जो है वो पिट्यूटरी ग्रंथि, ये असुमिलित युग, असुम मतलब ये नहीं है, है ना, ये गलत है, तो ये हो गया ए। निम्न में से कौन सा इंसुलिन के बारे में असत्य कथन है? तो देखो यह शरीर की वृद्धि तथा विकास नियंत्रित करता है, इंसुलिन नहीं करता, इंसुलिन कंट्रोल थोड़ा ना करता है। फिर है बौनापन किसके कारण होता है? तो बौनापन वृद्धि हार्मोन के अल्प स्रावण के कारण होता है। नेक्स्ट है, अल्प सक्रिय अंतःस्रावी ग्रंथि जिसके कारण घेंघा होता है, तो वो होती है थायराइड, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में कौन आपातकालीन ग्रंथि कहलाती है? तो एड्रीनल जो है वो आपातकालीन ग्रंथि कहलाती है। उसके बाद नेक्स्ट देखिएगा, इंसुलिन किसके स्रावित होता है, मतलब किससे स्रावित होता है इंसुलिन? तो अग्नाशय से स्रावित होता है। नेक्स्ट है, एडीएच एंटी डाईयूरेटिक हार्मोन की न्यूनता से उत्पन्न होता है, कौन उत्पन्न होता है? डायबिटीज एनसीपीड्स। नेक्स्ट है, कौन सा हार्मोन आपातकालीन हार्मोन कहलाता है? तो ये होता है एपिनेफ्रिन। क्या होता है? एपिनेफ्रिन। फिर है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन, हार्मोन किससे स्रावित होता है? तो ये लीडिंग कोशिकाएं से। किससे? लीडिंग कोशिकाएं से। फिर है फाइट एंड फ्लाइट हार्मोन है, तो एड्रीनेलिन। क्या है? एड्रीनेलिन है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन शिशु के जन्म के समय गर्भाशय के संकुचन में सहायता करता है? तो ऑक्सीटोसिन जो होता है वो सहायता करता है। निम्न में से कौन सा हार्मोन स्टीरॉयड नहीं है? तो एड्रोजन होता है वो स्टीरॉयड नहीं होता है। फिर है विषम को छांटिए, तो देखो अग्नाशय और डायबिटीज एनसी इंसिपिड्स जो होते हैं वो इसमें से विषम हो जाएगा, बाकी सब इसमें सेम हो जाएंगे, सही हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, अंतःस्रावी ग्रंथि तथा उनके हार्मोनों के सही मिलान का नीचे दिए गए विकल्पों में से चयन कीजिए। तो इनमें आपको विकल्प दे रखे हैं, तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो डी वाला हो जाएगा। कैसे हो जाएगा? देखो सही विकल्प का चयन करना है, तो ए का जो हो जाएगा दूसरा हो जाएगा आपका, है ना, मेलिटोनिन हो गया, ठीक है। बी का हो गया फोर्थ, यानी कि थायराइड का हो गया टेट्रा आयोडोथायरोनिन, ठीक है। उसके बाद सी का हो जाएगा थर्ड, अंडाशय का हो गया आपका एस, ये इसके सामने ही है, और एड्रिनल मेडुला का हो गया ये पहला वाला, ठीक है। ये आपका आंसर हो जाएगा। और लास्ट हमारी वीडियो का मास्टर ग्रंथि कहलाती है, तो मास्टर ग्रंथि क्या कहलाती है? पिट्यूटरी कहलाती है। पिट्यूटरी ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं, ठीक है। तो ये हमने टॉप 49 अपने देखे एमसीक्यूज, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी आपने अगर हमारी टेंथ की साइंस की प्लेलिस्ट नहीं देखी है तो उसको देखिए और अपनी पढ़ाई को एंजॉय कीजिए। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय गाइस।